Shekh Chilli दिन भर चारपाई पर लेटे लेटे थक गया तो रात को काम की तलाश में निकला। रास्ते में उसे दो चोर मिले। Shekh Chilli ने पूछा, कहाँ जा रहे हो? चोरों ने कहा, काम पर। Shekh Chilli भी उनके साथ चल पड़ा। चोरों ने सोचा कि चोरी का सामान उठाने में इसकी सहायता ले लेंगे। चोर एक ग्वाले के घर में घुसे। वे सामान इकट्ठा करने लगे। Shekh Chilli को भूख लगी। उसने देखा चूल्हे पर दूध रखा था। दूध में चावल और चीनी डालकर वह खीर बनाने लगा। बगल में चारपाई पर घर की मालकिन सोई थी। नींद में उसकी बाह नीचे लुढ़क गई। उसका हाथ Shekh Chilli की ओर चला गया। Shekh Chilli ने सोचा, बुढ़िया बहुत लालची है, खीर बनी नहीं है और यह पहले ही मांगने लगी है। उसने कहा, थोड़ा इंतज़ार कर, अभी खीर नहीं बनी। बुढ़िया ने हाथ नहीं हटाया। Shekh Chilli को गुस्सा आ गया। उसने कड़छी में गरम गरम खीर भरी और बुढ़िया के हाथ पर डाल दी। बुढ़िया का हाथ जल गया। वह चीखने चिल्लाने लगी। चोर चारपाई के नीचे छिप गए और Shekh Chilli छलांग लगाकर छत के नीचे बने स्थान में छिप गया। बुढ़िया की आवाज़ सुनकर उसका बेटा दौड़ता हुआ आया। उसने अपनी माँ का जला हुआ हाथ देखकर पूछा, तुम्हारा हाथ कैसे जल गया? बुढ़िया ने कहा, पता नहीं बेटा, ऊपर वाला ही जाने। Shekh Chilli को बहुत गुस्सा आया। वह ज़ोर से चिल्लाया, मैंने तुम्हें खीर दी और तुम मुझे ही फंसा रही हो। जो दोनों चारपाई के नीचे घुसे हैं, वे क्या तुम्हारे रिश्तेदार हैं? Shekh Chilli की बात सुनकर चोर निकलकर भाग खड़े हुए। Shekh Chilli भी उनके पीछे पीछे भागा और घर पहुंचकर ही दम लिया। Shekh Chilli ने कसम खाई कि अब वह कोई काम नहीं करेगा। ऐसा काम करने से क्या लाभ जिसमें जान जाने का भय रहता है?